हाय गाइस, मेरा नाम है Gopal Saw और आप सभी का Technocrat Sawji यूट्यूब चैनल के एक और फ्रेश वीडियो में स्वागत है। और आज के में दोस्तों आपको बताने वाला हूँ व्हाट्सअप के बुरे दिन आ चुके हैं। क्यों? बेसिकली Govt of India ने एक बहुत ही अच्छा स्टेप लिया है व्हाट्सअप के अगेंस्ट में, जिसके बारे में आपको मैं कंप्लीट डिटेल्स जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो ऐसा क्यों हो रहा है दोस्तों? क्योंकि व्हाट्सअप ने अपनी प्राइवेसी पॉलिसी में कई सारे चेंजेस लाए हैं जो कि बेसिकली हमारी प्राइवेसी को वॉयलेट करता है, जो हमें बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं है। और यहाँ पे हो क्या रहा है कि व्हाट्सअप आपको प्रॉपरली नोटिफिकेशन दे रहा है, प्रॉपरली आपको मैसेज दे रहा है कि हम आपकी प्राइवेसी पॉलिसीज में ये सारे चेंजेस करेंगे और उसके लिए आपको वहाँ पे एग्री भी करना है। और दूसरा ऑप्शन है not now, या तो आप अभी करो या तो बाद में करो, लेकिन आपको ये ऑप्शन नहीं है कि आप इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते, आपको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। जो डेडलाइन है वो एट्थ फरवरी तक, उसके पहले अगर आपने कर लिया तो आप व्हाट्सएप को कंटिन्यूअसली यूज़ कर पाएंगे। अगर उसके बाद आप यूज़ करना चाहेंगे, अगर आपने एक्सेप्ट नहीं किया है तो आप एट्थ फरवरी के बाद आप नहीं यूज़ कर सकते। तो इसी चीज़ को लेकर के, इसी चीज़ के अगेंस्ट में Govt of India ने काफ़ी अच्छा स्टेप उठाया है, जहां इंडियन गवर्नमेंट व्हाट्सएप को कहती है कि आप अपना ये Discriminatory पॉलिसी जो है इंडिया से हटा लीजिए। तो यहाँ जो वर्ड यूज़ हुआ है Discriminatory, वो क्यों हुआ मैं आगे जाके आपको बताता हूँ। व्हाट्सएप को रिटर्न में लिख कर दिया है कि आपके जो प्राइवेसी पॉलिसी में जो भी चेंजेस आए हैं, जो भी चेंजेस आए हैं वो बेसिकली आप इमीडिएट इफेक्ट के साथ वापस ले लो, क्योंकि इस पॉलिसी में आपके चैट का, खास तौर के उनके व्हाट्सएप चैट का जो बिजनेस अकाउंट यूज़ करते हैं या फिर जो यूज़र है उनके चैट का जो मेटा डेटा होता है, जैसे कि यूट्यूब का मेटा डेटा होता है, फेसबुक का मेटा डेटा है, कई सारे यूट्यूब में टैग्स हैं, उन मेटा डेटा को बेसिकली फेसबुक के साथ शेयर करेगा और अदर कंपनीज के साथ वो शेयर करेगा। तो ये जो डेटा शेयरिंग है इसकी वजह से बेसिकली सिक्योरिटी रिस्क पैदा करता है यूज़र के लिए ही नहीं बल्कि Govt of India के लिए, इंडियन आर्मी के लिए और कई सारे लोगों के लिए भी ये सिक्योरिटी रिस्क पैदा करता है। कि इंडिया में व्हाट्सएप जो है डेली यूज़ का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा बन चुका है और इसमें हम दिन प्रतिदिन काफ़ी कुछ शेयर करते हैं, काफ़ी कुछ हम बातचीत करते हैं, जैसे कि आपका फैमिली ग्रुप हो सकता है, पर्सनल चैट हो सकते हैं, आपका कॉर्पोरेट ग्रुप हो सकता है। इंडियन गवर्नमेंट भी अपने आपस कम्युनिकेशन के लिए काफ़ी कुछ शेयर करती है, Govt of India के जो अथॉरिटीज़ है वो भी काफ़ी कुछ शेयर करते हैं। तो यदि इसका मेटा डेटा शेयर होता है किसी थर्ड पार्टी के साथ, फेसबुक के साथ, तो वो सिक्योरिटी रिस्क आने वाले टाइम पर पैदा हो सकता है। तो इस रीज़न से Govt of India ने इस स्टेप्स को आगे, इस स्टेप को आगे लिया है। अब दूसरी बात ये आती है कि Govt of India ने इसको Discriminatory क्यों कहा है, क्योंकि आपको पता होगा कि यूएस में और अदर कुछ और कंट्रीज़ में प्राइवेसी पॉलिसी को लेकर के बहुत ही स्ट्रिक्ट लॉ है, जो कि इंडिया में आज के डेट पे नहीं है। So that is the reason उन जगहों पे व्हाट्सअप ने ऐसी कोई भी पॉलिसी लागू नहीं किया, ऐसी कोई भी पॉलिसी चालू नहीं की है।
बट इंडिया एक सबसे बड़ा उसका यूज़र हब है, जिसके जहाँ से वो अर्निंग भी ज़्यादा करता है, यूज़र भी बहुत ज़्यादा हैं। एंड यहाँ पे ही बेसिकली जब इतने बड़ा इतने बड़े नंबर के साथ हम उनको यूज़र दे रहे हैं और यहाँ पे हमारे साथ ही दगाबाजी कर रहे हैं फेसबुक। तो इंडिया में as of now privacy policy को लेकर इतना कोई स्ट्रिक्ट लॉ नहीं है। That is the reason कि अदर कंट्रीज़ के एप्लीकेशन इंडिया में प्राइवेसी पॉलिसी में काफ़ी कुछ चेंजेस ला रहे हैं और हम कुछ नहीं कर रहे हैं। बट Govt of India का जो स्टेप है वो काफ़ी अच्छा है, आगे जा करके हमें भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ से बेनिफिट होने वाला है। And that is the reason उन्होंने Discriminatory पॉलिसी इस प्राइवेसी पॉलिसी को नाम दिया है। Now come back to the first point, जहाँ पे व्हाट्सअप ने आज तक कभी कोई स्टोरी शेयर नहीं किया है, अभी आपको व्हाट्सअप की तरफ से कई सारे स्टोरी शेयर कर देखने को मिल रहा होगा। व्हाट्सअप कह रहा है कि हम आपके चैट को नहीं पढ़ते हैं, हम आपके चैट का कोई भी डेटा को नहीं लेते हैं, क्योंकि ये एंड टू एंड इनक्रिप्टेड होता है, और बट वो मेटा डेटा को जरूर ले रहा है। तो अल्टीमेटली अगर आपको छोटा सा एग्जांपल बताऊं, आप यदि क्रोम वगैरह यूज़ कर रहे हैं या फिर इंस्टाग्राम फेसबुक वगैरह यूज़ कर रहे हैं, कई बार आप अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ कहीं कहीं ट्रिप का प्लान कर रहे हो, या फिर आप या फिर आप फ्लिपकार्ट में अमेजोन में कोई प्रोडक्ट सर्च कर रहे हो जो आप लेने वाले हो, या फिर तीन चार आपने कोई पर्टिकुलर प्रोडक्ट को बेसिकली क्रोम में सर्च कर लिया, तो आपको उस पर्टिकुलर वर्ड को लेकर के, उस पर्टिकुलर ट्रिप को लेकर के कई सारे एड्स दिखना स्टार्ट हो जाते हैं। अब यही सेम चीज़ आप कह लो या फिर सेम टाइप का प्राइवेसी पॉलिसी कह लो जो बेसिकली व्हाट्सअप ला रहा है। इसमें और भी कई सारे पॉइंट्स हैं, बट जो मेन पॉइंट है मेटा डेटा का वो ये है। तो Govt of India के इस बड़े स्टेप के बाद दोस्तों व्हाट्सअप की तरफ से बस इतना ही अभी कहना है कि वो अभी इस चीज़ को कुछ दिनों के लिए पोस्टपोन कर रहे हैं, यानी कि जो आठ, एट्थ ऑफ फरवरी का डेडलाइन था वो भी और ज़्यादा एक्सटेंड हो गया है, बट इसे वही वापस लेंगे या नहीं लेंगे अभी तक उन्होंने अपने तरफ से कुछ नहीं कहा है। अगर वो वापस नहीं लेते हैं डेफिनेटली इंडियन गवर्नमेंट जो है इसे आने वाले टाइम पे बैन कर देगी, जैसे टिकटॉक और अदर एप्लीकेशन को बैन किया था। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों व्हाट्सअप जो बेसिकली इतना बड़ा स्टेप जो है वो नहीं लेगा, क्योंकि इंडिया में कई सारे यूजर जो है बेसिकली व्हाट्सअप को इंस्टॉल कर रहे हैं और इसके parallelly basically Telegram, Signal, other application को बेसिकली यूज कर रहे हैं अपने कम्युनिकेशन के लिए। अगर मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं तो दोस्तों मैंने टेलीग्राम और सिग्नल जैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना स्टार्ट कर दिया है, but the main thing is कि मैं तो यूज़ कर रहा हूँ, बट मेरे जो फ्रेंड्स और रिलेटिव्स है क्या वो यूज़ कर रहे हैं? तो सारे यूज़र जो बेसिकली व्हाट्सअप को छोड़ करके सिग्नल और टेलीग्राम पे आ रहे हैं, अगर ये आ जाएंगे डेफिनेटली उस दिन व्हाट्सअप को आराम से अनइंस्टॉल कर सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन ये हुआ कि जब इंडियन गवर्नमेंट इसे बैन कर देगी तब सभी को बेसिकली मजबूरन सिग्नल या टेलीग्राम पे आना पड़ेगा, या फिर पुराने समय के जैसे टेक्स्ट मैसेज खेला करेंगे, तो वो भी काफ़ी अच्छा चीज़ है। सो एज ऑफ now दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, इसमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिली होगी। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके शेयर करें, और यदि चैनल पे दोस्तों आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाएगी और आपके बीच में और मेरे बीच में जो बाउंडेशन है वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो पाएगा। और मुझे विश्वास है दोस्तों कि आप खुद भी सब्सक्राइब करेंगे, अपने दोस्तों से भी चैनल को सब्सक्राइब करवाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करेंगे अपने रिलेटिव्स और फैमिली मेंबर्स के साथ, सो that कि वो भी व्हाट्सअप को अनइंस्टॉल कर सके और सिग्नल टेलीग्राम जैसे प्लेटफॉर्म को यूज़ करना चाहे तो वो कर सकते हैं फॉर फर्दर कम्युनिकेशन। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, मिलते हैं अपने आने वाले एक फ्रेश वीडियो में, एक टेक वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों टेक केयर, बाय बाय, अलविदा।